अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हूं मैं आप लोगों के लिए सऊदी अरब की कुछ खास खबरों के साथ। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि सऊदी अरब और इंडिया में जो भी बड़ी खबरें होती है आपको यहाँ पर उनकी अपडेट मिलती रहती है। तो दोस्तों सबसे पहली न्यूज़ यहाँ पर इंडिया से है। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को मालूम है और मैंने आपको पिछली वीडियोज़ में बताया भी था कि इंडिया में अभी तक तीन केस monkeypox के पाए गए थे, लेकिन दोस्तों यहाँ पर चौथा केस आज इंडिया में भी पाया गया है जो कि दिल्ली स्टेट में पाया गया है और उस पेशेंट की एज 31 इयर्स थी। तो दोस्तों इसके साथ साथ यहाँ पर आपको मालूम होगा और मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया भी था कि WHO ने monkeypox वायरस को ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर दी है। तो हो सकता है कि आने वाले दिनों में कुछ फ्लाइट्स को शेड्यूल कर दिया जाए या फिर कुछ फ्लाइटों पर प्रतिबंध भी लगा दिया जाए, तो आपको सावधान रहना है। लेकिन दोस्तों इस केस में एक टेंशन वाली बात है। उस टेंशन वाली बात यह है कि इस बंदे का कोई भी ट्रेवल रिकॉर्ड नहीं है, कोई भी ट्रेवल हिस्ट्री नहीं है। लेकिन यहाँ पर जैसा कि आपने देखा होगा कि पिछले जो तीन केस इंडिया में पाए गए थे monkeypox के, वो किसी न किसी देश से यात्रा करके आए थे, किसी न किसी देश का ट्रेवल रिकॉर्ड था उनके पास। लेकिन इस बंदे के पास कोई भी ट्रेवल रिकॉर्ड नहीं है। ये सिंपली कुछ दिन पहले मनाली गया था एक पार्टी में, वहां से आने के बाद जब इसकी स्क्रीनिंग की गई, इसको कुछ सिम्टम्स नजर आए तो इन्होंने अपना चेकअप कराया, उसके बाद इसके अंदर monkeypox के सिम्टम्स पाए गए और सिम्टम्स पाए जाने के बाद में इस बंदे को हॉस्पिटलाइज्ड कर दिया गया। उसके बाद में इस बंदे का सैंपल लेकर के इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी को सेंड कर दिया गया। दोस्तों यहाँ पर दूसरी अपडेट है सऊदी अरब के CITC डिपार्टमेंट की तरफ से। Citc डिपार्टमेंट अगर आपको नहीं मालूम है तो मैं आपको बता दूं, जिस एप्लीकेशन से आप सिम कार्ड बंद करते हैं अपने इकामा के फेक सिम कार्ड, उसी एप्लीकेशन का एक डिपार्टमेंट है जिसे हम Citc डिपार्टमेंट कहते हैं। फुल फॉर्म आप यहां पर देख सकते हैं। तो दोस्तों इस डिपार्टमेंट ने यूट्यूब से कहा है, अब यूट्यूब से कहने का मतलब यह है कि यूट्यूब को इन्होंने एक वार्निंग दी है कि जो भी सऊदी अरब में वीडियोज़ यूट्यूब की देखी जाती हैं उन पर जो एड्स चलाए जाते हैं, जैसे कि आप देखते हैं कि कुछ वीडियोज़ पे ऐड आते हैं जो आप जिनको एडवर्टाइजमेंट भी कहते हैं, कुछ स्किपेबल एड्स आते हैं, कुछ नॉन स्किपेबल एड आते हैं। तो यहाँ पर मिनिस्ट्री ने कहा है कि जो भी एड्स सऊदी अरब या फिर इस्लामिक रूल्स को फॉलो नहीं करते हैं या फिर इस्लाम का मजाक बनाते हैं या फिर इस्लाम विरोधी होते हैं, तो यूट्यूब जल्द से जल्द इन एड्स को इन वीडियोज से हटा दे, अन्यथा सऊदी अरब की गवर्नमेंट इसके खिलाफ सख्त एक्शन लेगी। अब यहाँ पर दोस्तों सख्त एक्शन लेने का मतलब और लीगल एक्शन लेने का मतलब आप खुद समझ सकते हैं। और इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर तीसरी अपडेट है सऊदी अरब के ज़ातका डिपार्टमेंट की तरफ से, ज़कात टैक्स एंड कस्टम अथॉरिटी इसका फुल फॉर्म होता है। तो दोस्तों ज़ातका ने एक रिपोर्ट जारी की है और बताया है कि सऊदी अरब में जो भी सोना 99% या फिर उससे ऊपर प्योर होगा उस पर कोई भी वैट यानी वैल्यू एडेड टैक्स नहीं लिया जाएगा। लेकिन अगर कोई सोना 99% से कम की प्योरिटी रखता है तो वहां पर उससे 15% का वैट यानी वैल्यू एडेड टैक्स लिया जाएगा। तो आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि अगर आप किसी भी तरीके का सोना खरीदने जाते हैं तो वहां पर अगर आपसे 15 का वेट मांगा जाता है तो समझ जाइए कि आपसे जो 15 परसेंट का वेट मांगा जा रहा है यानी कि आपका जो सोना है वो 99 परसेंट या फिर उससे ज़्यादा प्योर नहीं है। और इसके अलावा दोस्तों लास्ट अपडेट है सऊदी अरब की Ministry of Human Resource and Social Development की तरफ से। Ministry of Human Resource and Social Development ने एक रिपोर्ट जारी की और बताया है कि अगर कोई भी कफील सऊदी अरब में अपने एम्प्लॉई को किसी दूसरे रिश्तेदार या फिर किसी दूसरे दोस्त या किसी अदर पर्सन के पास काम करने के लिए भेजता है, या फिर वो अपने एम्प्लॉय यानी अपने नौकर से कहता है कि आप खुद का काम कर लीजिए और मंथली मुझे या फिर सालाना मुझे पैसा दे दिया कीजिए, तो उस कफिल के ऊपर दस हजार रियाल का जुर्माना और पाँच साल की रिक्रूटमेंट बैन लगाई जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा डिटेल समझने की जरूरत पड़ेगी कि रिक्रूटमेंट बैन क्या है। जैसे कि मान लीजिए आपका कफिल हर साल एक आदमी बुलाता है या फिर एक आमिल बुलाता है, तो वहां पर पाँच साल तक के वो कोई भी आमिल नहीं बुला पाएगा। इसका मतलब है पाँच साल की रिक्रूटमेंट बैन लगा दी जाएगी उसके ऊपर। तो दोस्तों ये थी सऊदी अरब की कुछ खास खबरें। I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए कि सऊदी अरब के अकॉर्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन होती है आपको यहाँ पर मिलती रहती है। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट का सेक्शन खुला हुआ है।